प्लांट्स में फंगस लग जाते हैं तो उसकी कैर कैसी करनी है इसी के बारे में इस पूरे वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ इन प्लांट्स में काफी सारे फंगस लग चुके हैं और मैं इनके कैर करने के लिए होम रेबिटी कुछ बना सको वो मैं आपको दिखाऊंगी क्या होता है कि बारिश के सीजन में ज्यादा पानी की वज़े से सारे पत्ते वगेरा पीले तो पड़े ही जाते हैं सासत कुछ कीरे इस तरह के प्लांट्स को खराब कर देते हैं ये बहुत ही कुपसूरस सा मेरा क्रीनिम का प्लांट था बट इसमें अभी कितने सारे कीड़े लग चुके हैं और इनको यहां से रिमूफ करना बहुत जरूरी हो गया है इसलिए मैंने इनकी सारे जो भी खराब हुई सड़ी गली पत्तिया हैं उन सब को इसमें से रिमूफ कर दूँगी काफी सारे पत्ते खराब हो चुके हैं जितने भी सड़े हुए पत्ते हैं उन सब को मैं कट करके ही निकाल देती हूँ क्योंकि जो भी ब्रांचिस है वो अगर सड़ चुकी है तो वो दुबारा वो ही ब्रांच वापस नहीं खिलने वाली है इसके अलावा दूसरी नहीं ब्रांच आएगी अगर मैं इसको कट कर दूँगी इसने मैंने जो भी पत्ते खराब हो चुके हैं और पीले पड़ गए है वो वापस ग्रीन नहीं होंगे उसके अलावा नहीं ब्रांच ही आने वाली है और जैसे ही बारिश का मौसम थोड़ा सा सेटल डाउन हो जाएगा उसके बाद नए पत्ते आटोमेटिकली यानी स्टार्ट हो जाएंगे पर इसके अंदर जो भी इतनी बुरी तरह से जो फंगस लगा है पहले मुझे उसके लिए थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा और उसके लिए मैंने एक होम सॉलूशन ब आपकी कीड लगे हैं वहां हर जगा पे श्राव करना है इसको अगर आप किसी दूसरे प्लांट में भी अगर आपके कीडे लग रहे हैं तो इसको आप अपलाई करके देखिए काफी फाइदा होता है मैंने कुछ टाइम पहले इसको अपने गुलहर के फूलो पे अपलाई किया था उसके प्लांट में काफी जादा खराग हो रहे थे तो वो उससे काफी अच्छा हो गया इसके बाद मैंने ये इस पे भी अपलाई किया इसका कैसा रजल्ट आएगा वो मैं थोड़े दिन बाद इसका वीडियो ज़रूर शेयर करूंगी आप लोगों के साथ अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक शेयर और सबस्क्राइब जरूर करिए और थोड़ा भी यूसफुल हो तो प्लीज लाइक करें